आपका स्वागत है और आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि आप बिना पानी के शकर गंदी को कैसे बॉil कर सकते हैं और बिना पानी के जब आप शकरगंदी को बॉil करते हैं तो उसकी delicious value भी पूरी बनी रहती है और साथ ही ये खाने में tasty भी बहुत लगती है। बहुत ही easy method है इसको इस तरीके से बनाने का। तो चिली शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर ले लिए ये चार शकरगंदी और आप देख सकते हैं इनका कलर डाक पिंग कलर का है। डाक पिंग कलर की ही आपको इस शकरगंदी मार्केट से बाई करनी है क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये काफी मीठी भी होती है। हमने अच्छे से वाश कर लिया है और वाश करने के बाद अगर इसमें फिर भी मिठी रह जाए तो आप इसमें वेज़ेटेबल ब्रशे इसको क्लीन कर सकते हैं। वाश करने के बाद आप शकरगंदी लीजिए और इसका ये वला पाट यानि कि ऊपर से और थोड़ा सा नीचे से कट कर दीजिए इस तरीके से। और अगर काफी बड़ी शकरगंदी हो तो आप उसको दो पीस भी कर सकते हैं। शकरगंदी को बॉल करने के लिए हम नहीं हम पर हैवी बॉटम तवा रख लिया है। ये डेली रूटीन में जिस पर हम रोटी और पराठा बनाते हैं ये वही तवा है। गरम करने रख दिया है गैस की फ्लेम अभी हमारी फुल है। और हम अपर ये शकरगंदी इसके उपर रख देंगे। इस तरीके से ये चारों शकरगंदी हमने रख दी है। और अब हम इसके उपर एक ऐसा घैरा बाउल रख देंगे। और गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल स्लो रखेंगे। और लग फ्लक दस मिनटके लिए हम इसको ऐसेही रहने देंगे। 10 मिनट हो गए हैं कवर को हटा कर देख लेंगे। और शकरगंदी को अब हम अलट पलट कर लेंगे। तसे हम इसको कवर कर देंगे। अब कर लेंगे लग chercherएंगे। दस मिनट हो गए हैं अब हम इसको दुबारा से हटा कर देखेंगे यह देखिए अब जो हमारी शकरगंदी है दूसरे साइट से भी हम देखें तो थोड़ा थोड़ा से ब्लाक स्पॉट आ गए है और इसको से बहुत अच्छी खुश्बू भी आने लगी है हम इसको हलका सा नाइफ से ऐसी कट करके देख लीजेगा इस तरीके से अगर यह इसली इंसर्ट हो जाए और ऐसे काट कर भी आप देख सकते हैं यह देखिए यह अराम से कट गई है लेकिन थोड़ी सी अभी हमारी शकरगंदी में हार्टेस है यह देखिए तो अभी हम इसको दुबारा से 5-7 मिनट के लिए और कवर करके रखेंगे गयास की फ्लेम को हम स्लो ही रखेंगे 5 मिनट हो गए है और अब हम इसको फाइनली उतार कर देख लेंगे इसमें से बहुत ही अच्छी खुश्पू भी आने लगी है दुबारा से हम इसको नाइफ से कट करके देख लेंगे यह पिल्कुल अराम से कट हो गई है और अच्छे से बॉल भी हो गई है गयास को हम बन कर देंगे और इसको जल्दी से छिल लेंगे हमने इसी शकरगंदी के साथ दो रेसिपी और भी बनाई हुई है एक है शकरगंदी की चाट और तूसरी है शकरगंदी की खीर दोनों ही अगर आप इसको ऐसे बनाते हैं तो इसकी बरकरात हती है तो आपने इस वीडियो में देखा कि बिना पानी के भी आप शकरगंदी को बॉil कर सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा फैंस वा फैंली के साथ और इसे टेको चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रस करना भी बत देगा थैंक्स वागा